Hi friends, happy new year and thank you so much मुझे फीडबैक देने के लिए। सत्तर प्रतिशत लोग चाहते हैं कि मैं आपको अपने लिवर और किडनी को हेल्दी रखने के बारे में बताऊं। इसका मतलब ये है कि कोरोना वायरस का सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ है कि हम अपनी हेल्थ पर ध्यान देने लगे हैं। अब बात करते हैं लिवर की हेल्थ की। आपको ये पता होना चाहिए कि लिवर हमारी बॉडी का बहुत ही इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है। ये हमारी बॉडी का फूड प्रोसेसर और फूड स्टोरेज सिस्टम है। जो खाना हम खाते हैं, हमारा लिवर उसको आसानी से पचने में मदद करता है और जो एक्सेस या अधिक होता है उसे लिवर अपने आप में स्टोर कर लेता है। फिर जब हमारी बॉडी को उन आहारों की ज़रूरत होती है तब लिवर उन्हें ब्लड में रिलीज़ कर देता है ताकि वो बॉडी के काम में आ सकें। लिवर हमारे शरीर में डाले गए टॉक्सिन्स जैसे अल्कोहल, फैट जैसे तेल और घी, हॉर्मोन्स, दवाइयाँ, बैक्टीरिया, वायरस या फंगस आदि को बेअसर करने का काम भी करता है। इसके अलावा लिवर में बाइल या पित्त बनता है। पित्त हमारे खाने को पचाने में मदद करता है, खास करके फैट या चिकनाई को। इसलिए जिन लोगों का पित्त ठीक से नहीं बन पाता या पित्त की थैली में पथरी पड़ जाती है, उन्हें हमेशा इंडाइजेशन या बदहज़मी की शिकायत रहती है। यदि आप अच्छा हेल्दी फूड खाओगे तो लिवर उसे शरीर में काम में आने वाले तत्वों में बदल लेगा और यदि आप ऐसी चीज़ें खाओगे या पियोगे जो आपके लिवर को पचाने में मुश्किल है तो लिवर उन्हें अच्छी तरह नहीं पचा पाएगा। फिर ये सारे हानिकारक पदार्थ आपके ब्लड में इकट्ठा होते जाएंगे और धीरे-धीरे आपकी सेहत बिगड़ने लगेगी। यही कारण है कि शुरू में जब हम हानिकारक खाना पीना शुरू करते हैं तो हमारे लिवर और किडनी ओवर टाइम काम करके हमारी सेहत को संभालने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब आप इन हानिकारक खाने पीने का उपयोग बंद ही नहीं करते हो तो धीरे-धीरे वो थक जाते हैं और वहीं से आपकी प्रॉब्लम्स की शुरुआत होती है। लिवर की हेल्थ के लिए सबसे अच्छा खाना क्या है? लिवर की हेल्थ के लिए सबसे अच्छा खाना है स्प्राउट्स, यानी जड़ निकली हुई दाल। जिन लोगों को लिवर की कोई बीमारी भी है जैसे जॉन्डिस या पीलिया, फैटी लिवर आदि, वे लोग भी यदि पतली दाल के साथ उबला हुआ चावल और स्प्राउट्स खाएं तो ये आसानी से पचने वाला और लिवर के लिए बहुत पौष्टिक आहार है। दूसरा है ताज़ा गन्ने का रस। तीसरा है काली कॉफ़ी और ग्रीन टी। खाना खाने के बाद एक कप गरम काली कॉफ़ी या हरी चाय पीना लिवर के लिए हेल्दी है। प्रोटीन्स में दालें, खास करके मूंग की दाल, खिचड़ी और दही। ड्राई फ्रूट्स में अखरोट, बादाम और काजू। नॉन वेजिटेरियन खाने में फ़िश यानी मछली और अंडे को लिवर आसानी से पचा लेता है। फलों में अंगूर, मौसमी, गन्ने का रस और क्रैनबेरी अच्छे हैं। चौथा है पानी या वाटर। जब हम अच्छी मात्रा में पानी पीते हैं तो खून का चाप लिवर में अच्छा चलता है, जिससे लिवर द्वारा पचाया खाना जल्दी से बाहर निकल जाता है और लिवर आपके अगले खाने को पचाने के लिए तैयार हो जाता है। अब वो चीज़ें जिनको खाने से लिवर ठीक नहीं पचा पाता और उनके इकट्ठा होने से लिवर को नुकसान होता है, इसमें पहला है अल्कोहल या शराब। 90% से ज़्यादा अल्कोहल सिर्फ लिवर में पचाया जा सकता है। एक या दो ड्रिंक तक लिवर उसको अच्छी तरह पचा लेता है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं पचा पाता। तो ये एक्सेस अल्कोहल खून में चला जाता है और आपके ब्रेन, हार्ट आदि पर असर करता है, जिसको हम नशा चढ़ना कहते हैं। ये एक्स्ट्रा अल्कोहल हमारे शरीर में घूमता रहता है और हमारे हार्ट, लिवर, ब्रेन, किडनीज को नुकसान पहुंचाता रहता है, जब तक ये किडनी द्वारा यूरिन में पूरा बाहर ना निकल जाए। धीरे-धीरे ये excess alcohol heart, brain, liver, kidney और रक्त कोशिकाओं को खराब करने लगता है। दूसरा है रेड मीट और तला हुआ खाना, क्योंकि मीट के प्रोटीन को प्रोसेस करने और अधिक तेल को अच्छी तरह पचाने के लिए हमारे लिवर को ओवर टाइम काम करना पड़ता है। तीसरा है शुगर यानी चीनी और नमक। अल्कोहल की तरह बहुत ज़्यादा चीनी और नमक भी पचाना लिवर के लिए मुश्किल है। ज़्यादा चीनी लिवर में चर्बी बनकर जमा होती रहती है और लिवर को कमज़ोर करती है। कोला और पैकेज्ड फ्रूट ड्रिंक्स में बहुत चीनी होती है जो लिवर के लिए हानिकारक है। रिफाइंड फूड्स जैसे केक, ब्रेड, चीज़ और टिंड फूड ये खाने और पकाने के लिए तो आसान है, लेकिन इन्हें पचाना मुश्किल है। इसमें जो प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं वो लिवर और किडनी दोनों के लिए हानिकारक हैं। अपनी लिवर की सेहत टेस्ट करने के लिए आप हॉस्पिटल में एक साधारण लिवर फंक्शन टेस्ट करवा सकते हो। ये सिंपल टेस्ट आपको अपने लिवर की सेहत का अच्छा अंदाज़ा दे सकता है। अब बात करते हैं किडनीज़ की। किडनीज़ का सबसे इम्पॉर्टेंट काम है कि हमारे शरीर में से पानी को बाहर निकालना। इस पानी के साथ बॉडी में जो एसिड बनते हैं, जो केमिकल्स हम खाते हैं जैसे अल्कोहल, दवाइयाँ, एक्सेस सॉल्ट एंड शुगर और आजकल पेस्टिसाइड या फसलों में डाले जाने वाली कीटनाशक दवाइयाँ, उन सबको हमारी किडनी यूरिन के रास्ते हमारे शरीर से बाहर निकालती है।
और हमारे खून को साफ रखती है। किडनी हमारे शरीर में पानी, सॉल्ट और मिनरल्स जैसे सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम आदि का संतुलन बनाकर रखती है। यह हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है। किडनी में विटामिन डी का एक्टिव फॉर्म बनता है जो हमारी हड्डियों और मसल्स को कैल्शियम का इस्तेमाल करके उन्हें मजबूत रखने में सहायता करता है। हमारे खून में कितने रेड ब्लड सेल्स बनते हैं इस पर भी हमारी किडनी नियंत्रण करती है। इसलिए हमारे शरीर को पूरी तरह स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है कि हमारी किडनी हमेशा पूरी क्षमता से काम करें। जब हमारी किडनी में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, पथरी बन जाती है या किसी कारण किडनीज पूरी तरह काम करना बंद करने लगती हैं तो बार-बार थोड़ा-थोड़ा यूरिन आता है। यूरिन करते समय जलन होती है, कभी-कभी यूरिन में ब्लड भी निकलता है। हल्का बुखार और थकावट हर समय रहती है। स्किन सूखने लगती है, भूख नहीं लगती, खून की कमी होने लगती है, हाथ पैरों में क्रैम्प्स या ऐंठन आने लगती है, टखनों के आसपास सूजन रहने लगती है, चेहरे और आंखों के नीचे भी सूजन रहने लगती है और ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है। अपनी किडनी को हेल्दी रखने के लिए सबसे ज़रूरी है पानी। एक दिन में डेढ़ से दो लीटर पानी पीना अच्छा है। अच्छी मात्रा में पानी पीने से जहरीले केमिकल्स किडनी में जमा नहीं होने पाते और यूरिन के द्वारा आसानी से बाहर निकल जाते हैं। जो खाना किडनी को नुकसान पहुंचा सकता है वो है कोलाज, कोल्ड ड्रिंक्स। इसमें शुगर और प्रेजर्वेटिव्स बहुत ज़्यादा मात्रा में डाले जाते हैं। ज़्यादा नमक और ज़्यादा चीनी, खास करके रिफाइंड नमक, पेस्टिसाइड्स या कीटनाशक दवाइयाँ किडनी को डैमेज कर देती हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम सारे फल, सब्जियों, दाल, चावल आदि को खाने और पकाने के पहले पानी से अच्छी तरह तीन चार बार धोएं। टिंड फूड, इसमें जो प्रेजर्वेटिव इन्हें ख़राब होने से बचाने के लिए डाले जाते हैं वो भी किडनी को नुकसान करते हैं। फलों में केला, संतरा और एवोकाडो किडनी प्रॉब्लम वालों को नहीं खाना चाहिए। किडनी के लिए लाभकारी फूड्स हैं सब्जियों में लाल शिमला मिर्ची, फूल गोभी, पत्ता गोभी, लहसुन, प्याज। फलों में सेब, अंगूर, चेरी, स्ट्रॉबेरी, क्रैनबेरी किडनियों के लिए लाभकारी हैं। खाने में मछली और अंडे की सफ़ेदी और ऑलिव ऑयल किडनी के लिए अच्छे हैं। किडनी की सेहत की जांच कराने के लिए आप हॉस्पिटल या पैथोलॉजी लैब में सिंपल रूटीन यूरिन टेस्ट और एक किडनी फंक्शन टेस्ट करवा सकते हैं। ये दो टेस्ट करने से आपको अपनी किडनी की हेल्थ का अच्छा अंदाज़ा लग सकता है। दोस्तों, आशा है इस वीडियो से आपको पता चला है कि आपका खून, लिवर और किडनी कैसे काम करते हैं, उनको हेल्दी रखने के लिए क्या अच्छा और क्या बुरा है और इनकी सेहत जानने के लिए आप कौन से साधारण टेस्ट करवा सकते हो। इन टेस्ट में कोई खराबी निकले तो आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार आगे टेस्ट और अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हो।